Hello everyone, welcome back to the channel GK Acer. तो आपने थंबनेल देखा होगा अभी, तो हमारा टॉपिक आज का है Dynasty and Founder। तो यहाँ पे हम सारे डायनेस्टीज़ जो भी एम्पायर्स हैं उनको कवर करेंगे उनके Founders के साथ में, और इसके साथ में हम आपको Last Ruler जो भी होंगे इस Dynasty के वो भी पढ़ाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे थंबनेल में Last Ruler, इसके साथ हम टाइम पीरियड जो है वो किस टाइम से किस एडी या किस बीसीज में था, तो हम ये भी आपको बताने वाले हैं, और इसके साथ कैपिटल्स को बताने वाले हैं। तो ये तीनों जो पॉइंट्स होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हमने यहाँ पे आपके लिए Founders के साथ ये तीनों टॉपिक्स को भी इंक्लूड कर दिया है। तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है आपके लिए, और साथ ही में आपके लिए लास्ट में क्वेश्चन भी है। तो पूरे वीडियो को देखने के बाद आपको वो क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। तो गाइज़ अब बिना देर किए हम वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करिएगा, क्योंकि हम साथ में आपको कहाँ कहाँ पे कौन कौन से जो क्वेश्चंस है बहुत रिपीटेड आए हुए हैं और आ सकते हैं, हम ये भी बताएंगे आपको। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Dynasty है, तो यहाँ पे देखिए हम आपके लिए लाइन बाय लाइन ही लाए हैं। यानी अगर पहले हर्यंका Dynasty थी, उसके बाद शिशुनाग Dynasty, इसके बाद नंदा Dynasty थी, तो हम इसको लाइन बाय लाइन ही पढ़ेंगे। यहाँ पे आपको इस तरीके से पढ़ने से एक सीरीज़ में आपको याद भी रहेंगे, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है आपका, who was the founder of Haryanka Dynasty। तो हर्यंका Dynasty के फाउंडर कौन थे? अगर आप जानते हैं तो खुद से आंसर करने की कोशिश करिएगा, अदरवाइज हम ज़रूर बता रहे हैं आपको। तो हर्यंका Dynasty के फाउंडर रहे थे बिंबिसार, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा बिंबिसार एक है और एक बिंदुसार है। तो जो बिंदुसार है वो मौर्य Dynasty में आते हैं। यहाँ पे आपको इन दोनों नेम्स में कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। बिंब-, बिंबिसार हैं ये। इसके साथ हर्यंका Dynasty की जो capital थी वो थी राजगृहा पहले, फिर लेटर ऑन इसे पाटलिपुत्र कर दिया गया था। इसके साथ ही यहाँ के Last Ruler थे नागासाका, और इनकी टाइम पीरियड आप देखते चलिए, हम इनको अब पढ़ेंगे नहीं, एग्जाम में आपसे कोई टाइम पीरियड नहीं पूछेगा, बट हमने इसको इसलिए इंक्लूड किया है ताकि आप इसे समझ पाएँ कि कौन सी Dynasty पहले आई है, उसके बाद कौन सी आई है। ओके, तो यहाँ पे इसका रखने का जो मोटिव है ये ये है कि आप समझ सकें कि कौन सा जो Dynasty है किस टाइम पीरियड पे रूल कर रहा था। और साथ में गाइज हम आपको मैप भी दिखाने वाले हैं, तो मैप से आपको ये पता चल जाएगा कि जैसे हर्यंका Dynasty है ये किस एरिया में रूल कर रही थी, वैसे ही हर Dynasty आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो देखिएगा नेक्स्ट है आपके लिए who was the founder of Shishunaga Dynasty। तो शिशुनाग Dynasty के फाउंडर कौन थे? इसके फाउंडर थे शिशुनाग ही। तो ठीक है, इन, इसको याद रखना बहुत ही ईजी है, शिशुनाग वही हैं जो फाउंडर हैं, ठीक है। capital इसकी राजगीर थी। इसके बाद यहाँ के Last Ruler जो थे वो थे महानंदीन। टाइम पीरियड आप देखते चलिए। नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पे ये रहा हमारा हर्यंका एंड शिशुनाग Dynasty। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तो आपको ये जो orange like light orange part दिख रहा है, ये वाला पोर्शन, इस पोर्शन को जो है रूल कर रही थी हर्यंका Dynasty. और ये जो आपको येलोइश पोर्शन दिख रहा है, है ना, तो इसको जो है रूल कर रही थी कौन, शिशुनाग Dynasty। तो इस तरीके से था शिशुनाग और हर्यंका Dynasty का रूलिंग एरिया। नेक्स्ट आती है who was the founder of Nanda Dynasty। तो नंदा Dynasty के जो फाउंडर हैं, अगेन ये आपको याद रहेगा महापद्मा नंदा, क्योंकि नाम में ही नंदा आ रहा है, तो ये इसके फाउंडर थे। capital इसकी भी पाटलिपुत्र थी। लास्ट रूलर यहाँ के धना नंदा थे और यहाँ इसका टाइम पीरियड आप देख सकते हैं। और साथ में ये रहा नंदा empire, आप देख सकते हैं इस जगह पे ये रूल कर रहे थे, right. Next, who was the last ruler of Maurya dynasty। तो यहाँ पे मौर्य Dynasty के लास्ट रूलर कौन थे ये आपको बताना है। तो मौर्य जो हैं इनके लास्ट रूलर थे बृहद्रथा। इसके साथ में यहाँ की capital थी पाटलिपुत्र। यहाँ के फर्स्ट रूलर कौन थे, चंद्रगुप्त मौर्य। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे टाइम पीरियड तो इसका देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले हैं चंद्रगुप्त मौर्य, इसके बाद हैं बिंदुसार और यहाँ नेक्स्ट हैं और नेक्स्ट हैं अशोक। ओके, तो ये तीनों जो हैं फेमस मौर्य रूलर हैं। तो ये जो हैं देखिए चंद्रगुप्त जो हैं इनके बेटे थे अशोक, सॉरी सॉरी इसके इनके जो बेटे थे ये थे बिंदुसार और बिंदुसार के बेटे थे अशोक। ओके, तो आपको याद कैसे रखना है, ए बी सी। ओके, तो ए बी सी आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं। I hope मैंने आपको क्लियर कर दिया है, बहुत ही इजी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में आपसे ऐसा पूछा जाता है कि बिंदुसार के बेटे कौन थे, तो आपको यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। याद आप ऐसे ऊपर से नीचे रख रहे हैं, बट इनके बेटे ये हैं, इनके बेटे ये हैं, आपको इस तरीके से इसे याद रखना है, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो देखिए मौर्य empire जो था ये पूरे इस पिंक एरिया आप देख रहे हैं, इस पूरे एरिया में मौर्य का रूल था, ठीक है। इस तरीके से मौर्य यहाँ पे रूल कर रही थी। तो इसका दिखाने का मोटिव मेरा यही है कि आप समझ सकें कि कितने कितने एरिया में कौन कौन सी डायनेस्टीज़ यहाँ पे रूल कर रही थी। थोड़ा कभी कभी एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, इसलिए मैं आपको ये मैप्स को दिखा रही हूँ, ओके। और गाइज अगर आपको पूरा इसका डिटेल वीडियो चाहिए, यानी कि अगर आपको हिस्ट्री से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं, एंशिएंट इंडिया हो गया या मॉडर्न इंडिया हो गया, मेडिवियल जो हिस्ट्री है वो हो गई, तो आपको ये सब का वीडियो हमारे चैनल में मिल जाएगा। हमने वहाँ पे सारे जो टॉपिक्स हैं उनके MCQs को कवर किया है विथ टॉपिक वाइज, ओके। तो आपको यहाँ पे उसका हम आपको लिंक प्रोवाइड करेंगे, आप वहाँ से जाके ज़रूर देखिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में आने के बहुत चांसेस हैं, तो हम आपको लिंक प्रोवाइड करेंगे, आप ज़रूर देखें, राइट। चलिए नेक्स्ट देखिए, who was the founder of Shunga dynasty। तो शुंग Dynasty के फाउंडर रहे थे कौन, पुष्यमित्र शुंग। और यहाँ पे इसका capital था कौन सा? पाटलिपुत्र। तो आप देख रहे हैं अभी तक के चारों Dynasty में एक Dynasty को छोड़ के सारे में पाटलिपुत्र आया है और इसका जो लेटर यानी कि पाटलिपुत्र capital को हटा के लेटर ऑन विदिशा कर दिया गया था, राइट। यहाँ के लास्ट रूलर, रूलर कौन रहे हैं? तो देवभूति जो हैं यहाँ के लास्ट रूलर थे। और यहाँ पे आप मैप देख लीजिए, ये आप देख सकते हैं इस एरिया में शुंग Dynasty का रूल था। और आप टाइम पीरियड भी एक बार देख लीजिए। नेक्स्ट देखिए, who was the founder of Kanva dynasty. तो कन्वा Dynasty के फाउंडर रहे हैं वासुदेव कन्वा। तो आपको कोई भी ऐसे सरनेम तो देगा नहीं साथ में, अगर देंगे तो आप डायरेक्टली आंसर कर पाएंगे। तो इसलिए यहाँ पे वासुदेव आप ऐसे याद रखिए, कन्वा Dynasty के जो फाउंडर थे ये थे वासुदेव कन्वा। यहाँ के लास्ट रूलर जो थे ये थे सुश्राम, ठीक है। और यहाँ की capital अगेन थी पाटलिपुत्र और ये रहा Kanva dynasty, right. Next question, who was the founder of Gupta empire? Very very important empire from exam point of view. तो जो गुप्ता empire है इसके फाउंडर रहे हैं कौन? श्रीगुप्त। और यहाँ का capital अगेन पाटलिपुत्र ही है। तो ये सब जो थे है ना, एक दूसरे को एक के बाद हरा हरा करके इस तरीके से आ रहे थे। यानी हरियाणा का Dynasty को शिशुनाग Dynasty ने हराया था, शिशुनाग Dynasty को नंदा ने, नंदा को मौर्य ने, तो इस तरीके से ये चल रहा था। इसीलिए आपको दिख रहा है कि कांस्टेंट पाटलिपुत्र यहाँ पे capital है। तो हमने इसका जो हिस्ट्री है ऑलरेडी डिस्कस किया है, जैसे मैंने आपको बताया उस वीडियोज़ में, यहाँ पे लिंक रहेगा, आप ज़रूर देखें। हिस्ट्री आपको समझ भी आ जाएगी और साथ में आपकी MCQs भी वहाँ पे कवर हो जाएंगे। और हमने वहाँ पे ल्यूसेंट से भी क्वेश्चंस को कवर किया है, तो आपको सब कुछ वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे capital इसकी कौन है, पाटलिपुत्र यहाँ की capital है। और साथ में यहाँ के लास्ट रूलर कौन रहे हैं, यहाँ के लास्ट रूलर जो हैं ये रहे हैं विष्णुगुप्त। तो आपको याद कैसे रखना है देखिए मैं बताती हूँ आपको, श्री विष्णु, बस ऐसे याद रखिए। तो श्री कौन थे, फर्स्ट रूलर थे, और ये जो थे लास्ट रूलर थे। तो इस तरीके से आप बहुत ईजिली याद रख सकते हैं। टाइम पीरियड देख लीजिए। साथ में एक और इम्पॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन आता है आपके लिए, देखिए आपसे पूछा जाएगा, अच्छा पहले आप मैप देख लीजिए फिर हम आगे चलते हैं, ठीक है। तो ये रहा, देखिए ये रहा गुप्ता empire। इस तरीके से मगध के बाद जो मेजर पोर्शन कवर कर रहे हैं वो कौन कर रहे हैं, गुप्ता empire, ठीक है। तो ये देखिए ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रॉम अगेन गुप्ता empire। तो देखिए रियल फाउंडर, पहले तो हमने पढ़ा कि जो फाउंडर थे वो कौन थे, फर्स्ट रूलर कौन थे, ये थे श्रीगुप्त। बट यहाँ के जो रियल फाउंडर हैं वो किन्हें कहा जाता है, चंद्रगुप्त वन को कहा जाता है यहाँ के रियल फाउंडर को। इंडियन नेपोलियन किसे कहा जाता है गुप्ता empire में से, समुद्रगुप्त को कहा जाता है इंडियन नेपोलियन। तो ये सारे मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है एग्जाम से, ठीक है। और नालंदा यूनिवर्सिटी जो है ये किसने बनवाया था, आपसे पूछा जाता है कि which Gupta empire built the Nalanda university. तो ये जो है कुमार गुप्त ने यहाँ पे कंस्ट्रक्ट या फिर बिल्ड करवाया था। और साथ में एग्जाम में ऐसे भी पूछा जाएगा कि गुप्ता अंपायर ने नालंदा यूनिवर्सिटी को बिल्ड करवाया था, तो उसे जो है डिस्ट्रॉय किसने किया था? ठीक है, तो इसे डिस्ट्रॉय किसने किया था? बख्तियार खिलजी ने इसे डिस्ट्रॉय कर दिया था नालंदा यूनिवर्सिटी को। ओके गाइज, तो आई होप आपको ये क्लियर है। गुप्ता अंपायर बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम से, और ये जो मौर्य एम्पायर था, ये दोनों ये एम्पायर्स आपको एकदम अच्छे से पूरे पढ़ लेने हैं। तो मैंने आपको ट्रिक्स भी थोड़े थोड़े बता दिए हैं जिससे आप ये सारे को याद कर सकते हैं। चलिए आगे आता है, who is the earliest known Pandyan ruler. तो अर्लीस्ट नोन पांड्यन रूलर कौन है इनमें से? तो यहाँ पे मुदुकु दुमनी, मुदुकु दुमी, ठीक है, तो ये हैं यहाँ के अर्लीस्ट नोन पांड्यन रूलर। तो यहाँ की capital देखिए, पहले यहाँ पे मदुरई थी, फिर बाद में तेंकासी और नेक्स्ट आ गई थी तिरुनेलवेली। तो ये तीनों ही यहाँ के कैपिटल्स थे। लास्ट नोन रूलर जो है यहाँ के मारवरम सुंदरा पांड्या थे यहाँ के लास्ट रूलर, और टाइम पीरियड ये आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट है who was the founder of Chola empire. तो चोला अंपायर के फाउंडर थे विजय आलया। ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। और अभी आपने देखा होगा कि एक सेंगोल है ना, फेमस हो रहा है पार्लियामेंट की वजह से। तो सेंगोल किसने पहली बार हमारे हिस्ट्री में यहाँ पे सेंगोल की बात ही हुई थी, तो ये चोल अंपायर से हुई थी, यानी कि चोला अंपायर से ही सेंगोल का प्रचलन हुआ था। तो आपको इसीलिए चोला अंपायर जो है एग्ज़ाम में आने के बहुत चांसेस हैं। तो चोला अंपायर के फाउंडर थे विजय आलिया, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस पूरे वीडियो का मैं कह सकती हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। इसके बाद देखिए यहाँ का जो capital है ये है पुहार और थंजावुर। इसके बाद यहाँ के जो लास्ट रूलर है, ये भी एग्जाम में आपसे बहुत पूछा जाता है। लास्ट रूलर यहाँ के रहे हैं राजेंद्र चोला थ्री, और टाइम पीरियड यहाँ पे लिखा हुआ है। ओके गाइस, अच्छा, तो अगर आपको हमारा ये जो कंटेंट है अच्छा लग रहा है अभी तक, और अगर मैं आपको जिस तरीके से आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ ये अच्छा लग रहा होगा गाइस, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको आगे आगे और अच्छे अच्छे कंटेंट ज़रूर देंगे। ओके, और यहाँ पे अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम डेफिनेटली आपको यहाँ पे आंसर करने वाले हैं। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और देखिए हम मैप देखते हैं। तो ये रहा चोला एम्पायर, ये रहा पांड्या एम्पायर। तो ये थे हमने जो पढ़े अभी तक। नेक्स्ट देखिए, who was the founder of Satavahana empire. Again बहुत इंपॉर्टेंट है ये सातवाहना एम्पायर जो है, इसका भी पूछा जाता है एग्जाम में। तो इसके जो फाउंडर थे ये थे सिमुका। यहाँ का जो capital था वो था प्रतिष्ठानपुरम, जो कि अमरावती में है, ठीक है। और यहाँ के लास्ट रूलर थे यज्ञश्री सतकर्णी। टाइम पीरियड ये रहा। Next, who was the founder of Kushan empire. तो कुषाण अंपायर के जो फाउंडर थे ये थे कुजाला कदाफिस, और यहाँ का capital था बगरम, पेशावर, तक्षशिला और मथुरा, यानी कि ये चेंज हुआ है बार बार। फिर नेक्स्ट आता है लास्ट रूलर, यहाँ पे कीपू नंदा जो थे यहाँ के लास्ट रूलर थे।
तो ये रहा, आप देख सकते हैं सातवाहना Dynasty, ये ऐसे मिडिल इंडिया में सेपरेट मतलब स्प्रेड था। और ये रहा चोला और पांड्या हमने पढ़ी थी, तो ये दोनों यहाँ पे थे। और ये रहा कुषाण एम्पायर जो हमने अभी अभी पढ़ा है, राइट। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। Who was the founder of Pallava empire? तो पल्लवा के फाउंडर कौन थे? तो यहाँ के जो फाउंडर रहे हैं ये रहे हैं कौन? सिम्हा विष्णु। और यहाँ का capital है कंचीपुरम। लास्ट रूलर जो थे यहाँ के ये थे अपराजिता वर्मन। टाइम पीरियड ये रहा। और देखिए कंचीपुरम कहाँ पे है, पल्लवा एम्पायर, देखिए आप बताइए, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पल्लवा, ठीक है। Next, who was the founder of Chalukya empire? तो चालुक्य एम्पायर के जो फाउंडर थे ये थे यहाँ पे Pulakeshin one. Again very important, exam में आपसे रिपीटेडली इसके बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ की capital बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में ये पूछा जाता है। और अगर आप कोई भी मॉक्स कर रहे हैं, मॉक में आपसे रिपीटेडली आपसे ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा। तो बादामी जो था चालुक्य एम्पायर का capital था। यहाँ के लास्ट रूलर थे कृति वर्मन और ये रहा टाइम पीरियड यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, who was the founder of Rashtrakuta? तो राष्ट्रकूटास जो थे इनके फाउंडर कौन थे? पुलकेशिन वन थे यहाँ पे इसके फाउंडर। नो नो एक्चुअली हमने अभी पढ़ा चालुक्य के पुलकेशिन वन थे, सॉरी। यहाँ पे ये I think option मैंने यहाँ पे गलत दे दिया, डी ऑप्शन हो जाएगा गाइज। दंती दुर्गा जो थे यहाँ के राष्ट्रकूटा के दंती दुर्गा यहाँ पे फाउंडर थे। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, I hope आप समझेंगे। capital यहाँ पे है इसका मान्यखेता और लास्ट रूलर यहाँ पे रहे हैं इंदिरा फोर। तो ये हैं राष्ट्रकूटा के बारे में। और देख सकते हैं ये कितने स्प्रेड थे, तो इस तरफ ये साउथ में ही स्प्रेड थे। नेक्स्ट है, who was the founder of Pala dynasty? तो पाला Dynasty के फाउंडर रहे हैं कौन? ओके, यहाँ पे हर जगह पे ऑप्शन थोड़ा गड़बड़ हो गया है। गोपाला यहाँ पे इसके फाउंडर थे। capital इसका मुंगेर था और लास्ट रूलर यहाँ पे थे गोविंद पाला। तो पाला Dynasty भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये रिपीटेडली आपसे गोपाला के बारे में आपसे पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा। और बताइए ये रहा पाला एम्पायर। तो आप देख सकते हैं जो हरियाणा का Dynasty शिशुनाग थी, तो उस एरिया में अगेन पाला एम्पायर का रूल था। नेक्स्ट देखिए, who was the founder of Sangam dynasty? तो संगम Dynasty जो थी, ठीक है, इसके फाउंडर थे हरिहरा एंड बुक्का। इसके लास्ट रूलर थे प्रौधा राया। टाइम पीरियड आप यहाँ लिखे हैं देखिए। और capital जो था, तो देखिए जो संगम Dynasty थी वो विजयनगर empire के अंदर में आती थी। तो विजयनगर का जो capital था ये था Hampi. Again very important for your exams, Vijayanagar का capital आपसे पूछा जाएगा तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा एक और यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है आंध्र भोज, ठीक है। तो ये आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना है कि आंध्र भोज किसे कहा जाता है। तो I hope आप ये हमें आंसर करके बताएंगे कमेंट सेक्शन में। आगे देखिए, who was the founder of Chauhan dynasty? तो चौहान Dynasty के फाउंडर कौन थे? तो चौहान Dynasty जो इसके फाउंडर रहे हैं कौन? उपेंद्र राज। और ये रहा चौहान Dynasty, तो इस एरिया में है चौहान Dynasty, ठीक है।
Next, who was the founder of Solanki dynasty? तो सोलंकी Dynasty के फाउंडर, तो देखिए हमने यहाँ पे आपको capital एंड ऑल नहीं दिया है क्योंकि ये Dynasty के आपके फाउंडर काफ़ी हैं, आपसे इतना डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, इसीलिए हमने आपको यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया ये सब। तो सोलंकी जो Dynasty है इसके फाउंडर रहे हैं मूल राज। नेक्स्ट है who was the founder of slave dynasty. तो हम अब आ गए हैं स्लेव Dynasty की तरफ। बहुत ही important again exam point of view से, स्लेव Dynasty के जो फाउंडर रहे हैं ये रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक। इसका capital क्या था? इसका capital था यहाँ पे दिल्ली, लाहौर और दौलताबाद। तो एक के बाद वैसे था। Last Ruler यहाँ पे रहे हैं मुइज़ुद्दीन कैकाबाद और ये टाइम पीरियड है इसका। तो देखिए यहाँ पे ये इस एरिया में जो है स्लेव Dynasty का रूल था, ठीक है। तो एंड में यानी कि जब ये लास्ट में ख़त्म हो गई थी उस टाइम पे ये इतने जगह पे रूल कर चुकी थी, राइट। नेक्स्ट देखिए, तो who was the real founder of slave dynasty. तो अभी आपने पढ़ा था कि कौन थे फाउंडर ऑफ स्लेव Dynasty, ये थे कुतुबुद्दीन ऐबक। बट जो रियल फाउंडर है ये किसी और को कहा जाता है और ये थे इल्तुतमिश, ठीक है। तो इल्तुतमिश जो है इन्हें real founder of slave dynasty कहा जाता है क्योंकि देखिए यहाँ पे लिखा है reason after the death of Qutubuddin Aibak Iltutmish ascended the throne of Delhi in 1210 AD, ठीक है। तो इल्तुतमिश जो थे ये आ गए थे यहाँ पे एज द यहाँ पे रूलर आ गए थे, तो इसीलिए यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। ओके, तो ये जो थे 1210 में इन्होंने स्लेव Dynasty को यहाँ पे रूल किया था। और एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनता है कि फर्स्ट एंड लास्ट, देखिए मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, first and last women ruler of India, या फिर आप दिल्ली भी कह सकते हैं। तो ये जो थे कौन थी आपको बताना है, ठीक है। तो ये जो थी मैं आपको बता रही हूँ कि ये इनकी बेटी थी, इल्तुतमिश जो थी इनके इन थे इनके बेटी थी ये। तो आपको इनका भी नाम हमें कमेंट सेक्शन में बताना है ये कौन थी, क्योंकि ये question most repeated, one of the most repeated questions हैं जो आपसे ssc पूछता है, है ना। तो मैं सिर्फ आपको ssc की बात नहीं बता रही हूँ, बहुत सारे ऐसे एग्जाम हैं जहाँ पे इनके बारे में पूछा जाता है। तो आपको डेफिनेटली सारे आंसर्स तो करने हैं, बट ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आपके लिए। तो अगर आप जानते हैं तो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताएँ, राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Who was the founder of Khilji dynasty? तो खिलजी Dynasty के फाउंडर कौन है? ये रहे हैं जलाउद्दीन। यहाँ की capital अगेन थी दिल्ली। Last Ruler थे खुसरो खान और ये रहा इसका टाइम पीरियड। तो ये रही खिलजी सल्तनत, इस तरीके से ये रूल कर रहे थे। अगला देखिए, who was the founder of Tughlaq dynasty? तो तुगलक Dynasty के यहाँ पे फाउंडर रहे हैं घियासुद्दीन तुगलक। इनको एक और नाम से भी जाना जाता था जो था गजी मलिक। तो अगर आपसे पूछा जाए कि Ghazi Malik is the another name of, तो ये था गियासुद्दीन तुगलक का ही नाम था। यहाँ की capital क्या थी? यहाँ की capital अगेन दिल्ली है। यहाँ पे Last Ruler रहे हैं नसरुद्दीन महमूद शाह।
अगला, तो ये रही तुगलक Dynasty, इस तरीके से ये इस तरीके से स्प्रेड थे। नेक्स्ट है who was the founder of Lodi dynasty. Lodi dynasty के फाउंडर रहे हैं बहलोल लोधी। तो आपको मैंने यहाँ पे लोधी नहीं लिखा था क्योंकि अगर लोधी लिखेंगे तो आप डेफिनेटली आंसर कर पाएंगे। बहलोल लोधी ही फाउंडर थे लोधी Dynasty की। capital यहाँ की दिल्ली थी और लास्ट रूलर जो थे इब्राहिम लोधी, ये अगेन वेरी फेमस रूलर हैं, तो आपको इनका नाम ज़रूर याद रखना है, ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। तो लोधी Dynasty कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्प्रेड थी। Next, who was the founder of Mughal empire. तो mughal empire के फाउंडर कौन थे? mughal empire के फाउंडर रहे थे Babur. Very very important, Babur से रिलेटेड इतने क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में कि आप उसे काउंट नहीं कर सकते, क्योंकि बाबर के इतने सारे बैटल्स हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बैटल ऑफ पानीपत हो गया, बैटल ऑफ खनवा हो गया, बैटल ऑफ चंदेरी, है ना, तो ये सारे जो हैं, बैटल ऑफ घाघरा, ये सब जो हैं यहाँ पे हुए थे बाय बाबर। तो इनके रिलेटेड एग्जाम में आपसे बहुत क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। हमने ऑलरेडी जो है इनके सारे बैटल्स ऑफ हिस्ट्री जो है कवर किया हुआ है एक वीडियो में, हम आपको यहाँ लिंक प्रोवाइड करेंगे, ज़रूर देखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे के सारे हमने वहाँ पे जितने भी बैटल्स हैं उनको कवर किया हुआ है, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट यहाँ पे इसका capital क्या था mughal empire का, दिल्ली। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसे तो आप पूरा रट लें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और most important question of this video भी है ये। लास्ट रूलर कौन थे mughal empire के? बहुत सारे एग्जाम में रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन। बहादुर शाह वन जो थे लास्ट रूलर थे यहाँ पे mughal empire के। टाइम पीरियड तो आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए एंड तक आते आते इतना जो है mughal empire ने पूरा रूल कर लिया था। चलिए तो गाइज़ ये थे हमारे सारे क्वेश्चन, क्योंकि mughal empire तक ही है सब कुछ, तो हमने यहाँ पे आपके लिए सब कुछ कवर कर दिया है, सारे क्वेश्चन जो भी बन सकते हैं इस इनसे, यानी कि founder, last ruler, capital से, तो सब कुछ हमने यहाँ पे आपको कवर कराया और इंक्लूडिंग मैथ्स भी हमने आपको दिखा दिए थे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अब आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन है, बस एक ही क्वेश्चन है, आपको आंसर करना है। Who was the founder of Gupta empire, ये आपको बताना है, ठीक है। और इसके साथ में मैंने आपको बताया first and last women ruler of India आपको बताना है। तो इन दोनों का आंसर जो है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। ऑल राइट गाइज, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो अभी तक तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। कोई भी क्वेरीज़ हो या फिर आपकी कोई भी ओपिनियंस हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, क्योंकि आपके ओपिनियंस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जाते जाते वीडियो को लाइक करें और जो जो वीडियोस मैंने आपको रिकमेंड करें वो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो भी। तो चलिए हमारे साथ जुड़े जुड़े रहने के लिए आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Okay, thank you, have a nice day.